हेलो साथियों, welcome to royal study. दोस्तों आज के इस वीडियो में मध्य प्रदेश पटवारी 2023 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आए हैं। 23 अप्रैल और फर्स्ट और सेकंड दोनों शिफ्टों का एनालिसिस इस वीडियो में एक साथ हम कवर करने वाले हैं। गाइज आपका 21 को और 22 को एग्जाम नहीं था, इसलिए कोई भी एनालिसिस आपको नहीं मिल पाया इस चैनल पर, क्योंकि एग्जाम नहीं था। आज एग्जाम था आपका, अब कंटिन्यूसली चलेगा, 26 तक आपका एग्जाम है, तो आप कंप्लीट हम डिस्कस कराएंगे, आपको पूरा एनालिसिस करवाएंगे। और आपको जो एनालिसिस मिलेगा वो शाम को मिलेगा, रात को 9-10 बजे के बीच में मिलेगा। पूरा एज it is हम क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आएंगे और दोनों शिफ्टों का एक साथ हम कवर करवा देंगे आपका। जिनका भी एग्जाम है वो आप जरूर से देखिएगा। इसके अलावा जो जेल प्रहरी और कांस्टेबल एसआई की तैयारी करें उनके लिए भी सबसे ज्यादा जरूरी है इस वीडियो को पूरा देखें, काफी ज्यादा हेल्प यहाँ से मैं आपको मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर हम पूरी डिटेल के साथ में इसीलिए कवर करवाते हैं। इस वीडियो के पीडीएफ के लिए टेलीग्राम को एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, एप्लीकेशन के लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी, ये स्टेप फॉलो करेंगे आसानी से आपको मिल जाएगी। और ये हमारी पटवारी की स्पेशल टेस्ट सीरीज है, अगर चाहते हैं तो आप इनरोल कर सकते हैं। क्लियर है? आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए ऑटो सब्जेक्ट की कंप्लीट डिटेल के साथ में हम एनालिसिस कवर करने वाले हैं, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, काफी हेल्पफुल आपके लिए रहने वाला है। अगर आगे आने वाले दिनों में आपका एग्जाम है तो आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चन जरूर सेंड करें, ताकि हम आपको सटीक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर पाए। बिल्कुल आपकी जो एग्जाम में क्वेश्चंस बने अगर वो आप हमें सेंड करते हैं तो हम आपको एक एक चीजें क्लियरली सारी डिटेल के साथ में कवर करवा देंगे। बस शर्त है आप अपने क्वेश्चन जरूर से सेंड करें, जितने भी क्वेश्चन आपको याद रहे, एटलीस्ट अगर एक क्वेश्चन भी याद रहता है तो एक क्वेश्चन भी आप हमें सेंड कर सकते हैं। क्लियर है? तो आइए स्टार्ट करते हैं। और अब हम बात करेंगे 23 अप्रैल की 1st shift के एनालिसिस की, उसके बाद में हम 2nd shift के एनालिसिस को कवर करेंगे। बट उससे पहले एक रिक्वेस्ट है आप सभी से कि आप सभी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। इसके अलावा सब्सक्राइब इस चैनल को नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी आप दबा दीजिए, ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको रेगुलर मिलते रहें। और आगे जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उस एग्जाम से भी बेस्ट प्रिपरेशन अगर आप चाहते हैं तो इस चैनल पर ही आपको करवाया जाएगा। जेल प्रहरी के लिए स्पेशली वीडियो हमने डाल दिया है, अगर नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। अब तक का सबसे एडवांस वीडियो है, पूरे जो नया पैटर्न है उस पर आधारित है। न्यू एंड फ्रेश क्वेश्चन हमने कवर किए हैं, आप वीडियो देखिएगा, आपको काफी पसंद वो वीडियो आएगा। क्लियर है? और रेगुलर सभी सब्जेक्ट के यहाँ पर वीडियोस हम आपके लिए लेकर आने वाले हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। आपकी एडवांस लेवल की अब हम तैयारी करवाएंगे, क्योंकि हमें क्लियर हो चुका है कि कहां कहां से आपके क्वेश्चन बन रहे हैं। फाइनली स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। देखिए जीके को हम अगर कवर करें 1st shift के, तो पहला क्वेश्चन हमारा निकल कर आ रहा है, भारत में सबसे ज्यादा बांध किस राज्य में है? भारत में सबसे ज्यादा जो बांध है ये महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र आपका करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए भारत में सबसे बड़े बांधों की जो सूची है ये भी महाराष्ट्र के नाम है, तो इस सूची में महाराष्ट्र राज्य सबसे ऊपर है। महाराष्ट्र में 2017 के दौरान तेईस सौ चौवन बांध थे, जिनमें दो सौ पिचासी जो बांध थे ये निर्माणाधीन थे। प्रतिशत के संदर्भ में अगर हम बात करें तो महाराष्ट्र में भारत के बड़े बांधों का इकतालीस दशमलव दो नौ प्रतिशत है, जबकि पिछला जो संस्करण था उसमें यह जो आंकड़ा था ये था 35.66% था। क्लियर है? तो इसमें काफी ज्यादा इंक्रीज या ग्रोथ देखने को मिली है। महाराष्ट्र में भारत में बांधों की जो अधिकतम संख्या है ये किस राज्य में है? महाराष्ट्र में। यहां से आपका क्लियर हो चुका है। भारत में बांधों की अधिकतम जो संख्या है महाराष्ट्र में है, लेकिन इसने केवल 18% भूमि का उपयोग सिंचाई के उद्देश्य से किया है। क्लियर है? कोयना जो बांध है ये आपका महाराष्ट्र में, जो कि काफी फेमस है और पूछा भी जाता है, सबसे बड़े बांधों में से एक है महाराष्ट्र के, और ये कोयना नदी पर बेसिकली बना हुआ है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, अब तक कितने मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री बन चुके हैं? यानी भारत में अब तक कितने मुख्यमंत्री हैं जो प्रधानमंत्री बन चुके हैं, तो ये इनकी संख्या 6 है, 6 आपका करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए पीएम मोदी के अलावा अब तक 5 ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो पहले मुख्यमंत्री का दायित्व संभाल चुके हैं। तो यही क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, तो पीएम मोदी को भी इंक्लूड कर लिया जाए तो ये आंकड़ा सिक्स आपका हो जाएगा। कौन कौन से वो हम, हम कवर कर लेते हैं। देखिए, देश के पांचवें जो प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई, ये बीजेपी जनता पार्टी से थे। जनता पार्टी के दौर में 1977 से उन्नीस सौ उनासी तक ये प्रधानमंत्री रहे, तो ये भी पहले मुख्यमंत्री ही थे, उसके बाद में प्रधानमंत्री बने थे। नेक्स्ट है दूसरे नंबर पर, इसके बाद में उन्नीस सौ नवासी में, है ना, उन्नीस सौ नवासी में सेवेंटी नाइनटीन सेवेंटी नाइन में उनासी में प्रधानमंत्री बने थे चरण चौधरी, चौधरी चरण सिंह। अब ये भी पहले मुख्यमंत्री रह चुके, दूसरे ये हो गए। तीसरे थे देश के दसवें प्रधानमंत्री बीपी सिंह, और बीपी सिंह भी उत्तर प्रदेश के सीएम रहे थे, तो ये हो गए। उसके बाद में बारहवें प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव, ये आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रहने के बाद में पीएम बने थे, क्लियर है। इसके बाद में देश के पूर्व PM S B S D Deve Gowda, ये भी मुख्यमंत्री रह चुके थे, और अभी वर्तमान में नरेंद्र मोदी जो कि गुजरात के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। तो याद रखिएगा टोटल छह प्रधानमंत्री हुए जो कि पहले मुख्यमंत्री रह चुके थे, यानी मुख्यमंत्री के बाद में प्रधानमंत्री बनने वाले टोटल छह प्रधानमंत्री ऐसे रहे हैं। अगले क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, क्वेश्चन हमारा निकल कर आ रहा है, वित्त मंत्री पी चिदम्बरम द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी है? तो इनके द्वारा जो लिखित पुस्तक है ये तो ऑप्शन में आपको देखकर ही पता चल पाएगा, बट यहाँ पर उन्होंने जो बताया है वो हम आपको बता रहे हैं, Undaunted saving the idea of India, ये जो पुस्तक है ये पुस्तक उसमें ऑप्शन आपको दे रखा था, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Undaunted saving idea of India पुस्तक पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम द्वारा लिखी गई, और ये जो पुस्तक है पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी द्वारा 8 फरवरी 2019 को नेहरू मेमोरियल संग्रहालय नई दिल्ली में लॉन्च की गई थी। विपक्ष में निडर की शक्ति और जवाबदेही भी इनकी पुस्तक है, और स्थायी गार्ड विपक्ष में एक वर्ष, ये भी इनकी ही पुस्तक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में भारत और मालदीव के बीच में कौन सा संयुक्त सेनाभ्यास हुआ है? तो इसका नाम है इकुवेरिन। इकुवेरिन जो सेनाभ्यास हुआ है ये भारत और मालदीव के बीच में हुआ है। भारत और मालदीव के बीच अभ्यास इक्वेरियन 21 का ग्यारहवां संस्करण मालदीव के कड़दू द्वीप में आयोजित किया गया था। और दिवेही भाषा में इक्वेरियन का जो अर्थ होता है ये मित्र होता है, जिसको इक्वेरियन यूज ऐसे यहाँ पर किया गया है, तो इक्वेरियन इसका नाम रखा है, इक्वेरियन, इक्वेरियन या एकुवेरियन आप बोल सकते हैं, एकुवेरियन ये एक सैन्य अभ्यास है भारत और मालदीव के बीच में। अगर हिंदी में अर्थ देखें इसका तो दिवेही भाषा में इक्वेरियन का जो अर्थ है ये मित्र होता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला, देखिए कुछ लोग बता रहे थे कि भिंड ऑप्शन में नहीं दे रखा था, बाकी भिंड अगर आपको मिल जाता है तो आपका सही जवाब रहेगा सबसे उत्तरी जिला भिंड। और कुछ लोग बता रहे थे कि भिंड ऑप्शन में नहीं था तो आपको मुरैना दे रखा होगा, मुरैना आपका करेक्ट आंसर रहेगा। इसीलिए ये मैप आपके लिए लेकर आए हैं ताकि आप एक एक चीज क्लियर करें। देखिए क्वेश्चंस का पैटर्न जो भी हो आपको वो क्लिक करना है कि किस हिसाब से आपका क्वेश्चन पूछा जा रहा है। क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से बताइए, निम्न में से मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है। और जहां पर ये निम्न वर्ड लग जाता है वहां पर आपका क्वेश्चन जो है ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है कि ऑप्शंस के आधार पर ही उसको ऐसे बनाया जा सकता है। उसको ऐसे आप जो आपको पहले से याद है उस आधार पर आप नहीं बना सकते, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग उसको सोल्व किया जा सकता है जहां पर निम्न लग जाता है, क्योंकि निम्न में से उनमें से ही आपको छांट कर बताना है। क्लियर है? इसीलिए हम आपको बताते हैं कि आप स्टेटिक और इसके अलावा मैपिंग के भी थोड़ी सी चीजें याद रखिएगा, यहाँ से ज्यादातर क्वेश्चंस बनते हैं। देखिए यहाँ पर जो है हम एक एक चीज आपको क्लियर करवा दें। ये पूरा मैप है एमपी का। ये जो है देखिए यहाँ पर ये वाला उत्तर वाला एरिया है, है ना, ये उत्तर, ये पूर्व है आपका, ये पूर्व हो गया, ये पश्चिम हो गया, है ना, और ये ऊपर उत्तर हो गया और नीचे आपका ये महाराष्ट्र दक्षिण हो गया। तो देखिए अगर आपसे उत्तरी पूछा जाए, जैसे कि यहाँ पर उत्तरी पूछा गया, तो उत्तरी जिलों में भिंड आता है, मुरैना, श्योपुर, ग्वालियर, दतिया, ग्वालियर, शिवपुरी, निवाड़ी, ये कुछ जिले हैं जो कि यहाँ से यहाँ तक के ये पूरे आपके उत्तरी जिले हैं। क्लियर है? तो इन उत्तरी जिलों में से अगर आपको दे दे कि ग्वालियर ग्वालियर दे दे और बाकी इधर के जिले दे दे नरसिंहपुर, सिवनी और छिंदवाड़ा, तो बताइए मध्य प्रदेश निम्न में से मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? तो आपका सही जवाब शिवपुरी रहेगा। इनमें से जो भी ऑप्शन में मिले आपको, निम्न अगर दे रखा हो तो इनमें से अगर एक दे दे और बाकी अलग दे दें तो आपका वही करेक्ट आंसर रहेगा। इस तरह से भी आपको सोल्व करना है क्वेश्चन को। और ये कुछ जो है देखिए सिंगरौली हो गया, सीधी, रीवा, सतना, उमरिया, कटनी, डिंडोरी, अनूपपुर, शहडोल, ये मध्य प्रदेश के पूर्वी जिले हैं। इसके अलावा दक्षिणी जिलों की बात करें तो ये आपका बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, बैतूल, हरदा, छिंदवाड़ा, होशंगाबाद, ये मध्य प्रदेश के दक्षिणी जिले हो गए। अगर पश्चिमी की बात करें तो पश्चिमी में आपका नीमच, मंदसौर, रतलाम हो गया, झाबुआ, अलीराजपुर, उज्जैन, धार, ये मध्य प्रदेश के पश्चिमी जिले हो गए। और मध्य में जो जिले हैं ये आपके मध्य में आते हैं सागर, विदिशा, भोपाल, सीहोर, रायसेन, नरसिंहपुर, शाजापुर, ये जो है ये बेसिकली मध्य प्रदेश के बीचों बीच स्थित है, इसलिए मध्य में ये जिले हैं। सारी चीजें आपको एक एक चीज याद रखनी है मैपिंग के थ्रू, क्योंकि मैपिंग के थ्रू अगर आप याद रखेंगे क्वेश्चन कैसा भी बने आप आसानी से क्लिक उसको कर पाएंगे। देखिए ये पूर्वी जिले की बात करें तो मध्य प्रदेश का जो सबसे पूर्वी जिला है ये यहाँ पर आपको दिख रहा है, दिखाई दे रहा है, ये सिंगरौली है मध्य प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला। पश्चिमी जिले की बात करें तो ये आपका अलीराजपुर है जो कि यहाँ पर है, ये मध्य प्रदेश का सबसे पश्चिमी है। मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला पूछा जाए तो मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला मुरैना है जो कि यहाँ पर आपको दिया दिखाई दे रहा है मुरैना। क्लियर है? इसके अलावा कहीं कहीं क्वेश्चन में आपको भिंड भी ऑप्शन मिलता है, तो दोनों आप याद रखिएगा क्योंकि दोनों ही ये बराबर सीमा है इनकी, तो कहीं ये दिखता है और कहीं पर ये मिलता है। दक्षिणी जिला ये बुरहानपुर है आपका, ये सबसे नीचे निकल रहा है, देखिए ये नीचे इसकी सीमा आ रही है, तो इस हिसाब से आपको याद रखना है। और एक और पॉइंट आप याद रखिएगा, राजधानी भोपाल से सबसे दूरी पर, राजधानी भोपाल यानी भोपाल से सबसे अधिकतम दूरी पर जो जिला है ये कौन सा है? तो देखिए भोपाल से सबसे दूरी पर जो जिला है, इधर ये बाउंड्री वाले जिले, इनमें एज ए पॉसिबिलिटी बनती है कि ये आपके हो सकते हैं सबसे दूरी वाले। तो इस अकॉर्डिंग अगर हम देखें इस तरह से तो गाइज यहाँ पर भोपाल से सबसे दूरी पर जो जिला है ये आपका सिंगरौली जिला है सबसे दूरी पर। बाकी ये भिंड मुरैना ये पास में है एज ए इसके मुकाबले सिंगरौली के। क्लियर है? इसकी जो लंबाई या दूरी है ये कितनी है तो 780 किलोमीटर है भोपाल से सिंगरौली की, जो कि सबसे अधिक है पूरे सभी जिलों का अगर देखें तो इन सभी जिलों की कम है, सबसे ज्यादा इसी की है। तो यही आपका करेक्ट आंसर रहेगा और ये क्वेश्चन ऑलरेडी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो क्वेश्चन इस तरह से बनता है कि बताइए मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से सबसे अधिक दूरी पर कौन सा जिला है। अगला क्वेश्चन है आपका विक्रमशिला विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो ये आपका बिहार के भागलपुर नगर में है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना राजा धर्मपाल ने की थी और विक्रमशिला जो है ये बिहार के भागलपुर में स्थित है। ये नालंदा में छात्रवृत्ति की गुणवत्ता में कथित गिरावट के जवाब में आठवीं शताब्दी की अवधि के दौरान स्थापित किया गया था और बारहवीं शताब्दी में बख्तियार खिलजी ने विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया है मध्य प्रदेश में पहला संस्कृत विश्वविद्यालय कौन सा है? तो मध्य प्रदेश में पहला जो संस्कृत विश्वविद्यालय इसका नाम है महर्षि पाणिनि संस्कृत एवं वैदिक विश्वविद्यालय। संस्कृत विश्वविद्यालय उज्जैन में है, आप सभी को पता होना चाहिए, और इसका नाम है महर्षि पाणिनि संस्कृत एवं वैदिक विश्वविद्यालय। इससे पहले महर्षि पाणिनि संस्कृत विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता था, लेकिन 2010 में इसका नाम बदलकर क्या कर दिया, महर्षि पाणिनि संस्कृत एवं वैदिक विश्वविद्यालय इसका नाम कर दिया, जो कि अभी वर्तमान में है। और ये एक राज्य विश्वविद्यालय है। इसकी स्थापना वर्ष 2008 में मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन हमारा है कर्मभूमि किसकी रचना है? कर्मभूमि प्रेमचंद जी की रचना है। कर्मभूमि मुंशी प्रेमचंद द्वारा एक लिखित उपन्यास है बेसिकली ये, और धनपत राय श्रीवास्तव इन्हें जाना जाता है मुंशी प्रेमचंद के नाम से। तो अगर आपसे पूछे जाए कि मुंशी प्रेमचंद का दूसरा नाम क्या है तो धनपत राय श्रीवास्तव है। I think आपको पहले से पता होगा, जिन लोगों ने पढ़ा होगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा होगा वो भी आप याद रखिएगा। और ये एक भारतीय लेखक थे जो अपने आधुनिक हिंदुस्तानी साहित्य के लिए सबसे ज्यादा जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सी रचना सुमित्रा नंदन पंत की है? देखिए इन्हीं में से आपका ऑप्शन मिला होगा, इनकी ऑलरेडी हम इनसे क्वेश्चन बन चुके थे, हम बता चुके थे ग्रंथि, वीणा, पल्लव, गुंजन, युगांत, युगवानी और ग्राम्या, ये इनकी पॉपुलर है, तो यहीं से आपको ऑप्शन मिला होगा। अगला क्वेश्चन है, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 की धारा से करके कुछ क्वेश्चन आया था, एग्जैक्ट हमें नहीं मिला है, हमने डिटेल कवर करवा दी है। देखिए सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 भारत का पहला साइबर कानून है, है ना, और ये पहला साइबर कानून था जो भारत में ई कॉमर्स के लिए कानूनी बुनियादी ढांचा प्रदान करता है। देखिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 9 जून 2000 को अधिनियमित किया गया था और सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम जो 2000 है ये 17 अक्टूबर 2000 को प्रभाव में आया था। सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 में चौरानवे खंड है जिन्हें तेरह अध्यायों में चार अनुसूचियों में विभाजित किया गया है। क्लियर है, याद रखिएगा एक पॉइंट। अगला क्वेश्चन है हमारा, न्यूक्लियर पावर इन इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो न्यूक्लियर पावर इन इंडिया पुस्तक के जो लेखक है इनका नाम है एन शर्मा और बी बनर्जी। दोनों को आप याद रखिएगा, I think आपको दोनों ऑप्शन में मिल सकता है या फिर एक अकेले भी मिल सकते हैं, तो दोनों का याद रखेंगे, आसानी होगी आपको याद रखने में भी और क्लिक भी अच्छे से कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन है, मैन बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? इनका नाम है अरुंधति राय। अरुंधति रॉय आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उन्नीस सौ संतानवे में इनको मैन बुकर पुरस्कार मिला था और ये जीतने वाली पहली भारतीय महिला ये बनी थी। क्लियर है। किरण देसाई मैन बुकर पुरस्कार जीतने वाली सबसे कम आयु की महिला थी, तो इनके बारे में भी पॉइंट याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, विक्टोरिया मेमोरियल कहां और किसने बनवाया था? तो विक्टोरिया मेमोरियल जो बनवाया था ये बनवाया था जॉर्ज कर्जन ने और कोलकाता में ये बनवाया था पश्चिम बंगाल में। देखिए विक्टोरिया मेमोरियल हॉल जो है ये वाइसराय लॉर्ड कर्जन ने रानी विक्टोरिया की याद में बनवाया गया था और प्रसिद्ध पर्यटन स्थल आकर्षण है ये बेसिकली विक्टोरिया मेमोरियल जो कि कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। कोलकाता में विक्टोरिया मेमोरियल को जॉर्ज कर्जन द्वारा प्रस्तावित किया गया था और बनवाया था जॉर्ज वाइसराय लॉर्ड कर्जन ने, तो याद रखिएगा। और यह जैसा कि नाम से ही पता चलता है क्वीन एलिजाबेथ की याद में बनाया गया था, जिसका जिनका 1901 में निधन हो गया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, गिफ्ट का ग्रीक भाषा में रूपांतरण क्या है? अगर हम ट्रांसलेट करें इसको गिफ्ट को ग्रीक भाषा में तो इसका उपहार कहीं ना कहीं निकल कर आता है, उपहार इसको बोला जाता है ग्रीक भाषा में। अगला क्वेश्चन है सिडबी। देखिए सिडबी का मुख्यालय कहां पर है? सिडबी का पूरा नाम पहले जान लीजिएगा, इसका फुल फॉर्म होता है लघु उद्योग एवं विकास बैंक, सिडबी जिसको बोला जाता है। इसका मुख्यालय लखनऊ में है। क्लियर है, लखनऊ में इसका मुख्यालय है और इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ नब्बे में इसका गठन हुआ। ये वित्त मंत्रालय के अधिकार क्षेत्र में आता है और भारत में सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम वित्त कंपनियों के लाइसेंस और विनियमन के लिए सर्वोच्च नियामक निकाय है। तो बेसिकली ये जो है सिडबी इसका नाम है, फुल फॉर्म भी आप याद रखिएगा, लखनऊ में इसका मुख्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, देखिए क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया, सेकंड राउंड टेबल की बैठक कब हुई थी? क्लियर है, इस तरह से भी ये क्वेश्चन बनता है। क्वेश्चन का फॉर्मेट दोनों एक ही है आंसर आपका, बट आपको पूछने का तरीका बता रहे हैं इसलिए हमने डाला है इसमें। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था, या पूछा जाएगा सेकंड राउंड टेबल की बैठक कब हुई थी, बात एक ही है, उन्नीस सौ इकतीस आपका करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए दूसरा गोलमेज जो सम्मेलन है ये सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस से एक दिसंबर उन्नीस सौ इकतीस के बीच में लंदन में आयोजित किया गया था और गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व इसमें किया था, सरोजिनी नायडू ने भारत भारतीय महिलाओं का प्रतिनिधित्व इसमें किया था। तो गांधी ने गांधी जी ने कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था और सरोजिनी नायडू ने भारतीय महिलाओं का प्रतिनिधित्व इसमें किया था।
क्लियर है? आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये जीके के क्वेश्चंस 1st shift में पूछे गए। अब हम आगे बढ़ते हैं, साइंस की कवर करते हैं। ये हमारे कुछ ऑनलाइन कोर्सेस है, हमारी पटवारी की स्पेशल टेस्ट सीरीज है, जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड की नंबर वन टेस्ट सीरीज है एमपी की। कहीं भी इतना बेस्ट कंटेंट आपको नहीं मिलेगा, पूरा पाँच सौ टेस्ट यहाँ पर है और इसके अलावा पूरा कंटेंट यहाँ पर डला है। एक एक चीजें आपको मिलेगी, कहीं बाहर जाने की आपको जरूरत नहीं है। और गाइस जो नया पैटर्न है आपके एग्जाम में अभी फॉलो हो रहा है, पटवारी में आबकारी में पूछा गया है, पूरी नए पैटर्न पर बेस्ड है, तो एक एक चीजें आपको मिलेगी। आप इनरोल जरूर से कर लीजिए और डेमो पहले चेकआउट कर लीजिएगा। सब इंस्पेक्टर की स्पेशल टेस्ट सीरीज है हमारी, पीएससी की स्पेशल टेस्ट सीरीज है, क्लियर है। ये ई बुक है हमारी दो हज़ार तेईस की एमपी करंट अफेयर की, ये दो हज़ार बाईस की, इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में डली है। ये ई बुक, ये हमारी एमपी जीके की टेस्ट सीरीज है और ये एमपी जीके का वीडियो कोर्स, इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इनके बारे में कंप्लीट डिटेल आप ले सकते हैं। और काफी अच्छे स्पेशल ऑफर चल रहे हैं, आप जरूर से विजिट एक बार करिएगा। देखिए साइंस के और आगे बढ़े, साइंस का पहला क्वेश्चन पूछा गया 1st shift में, आवर्त सारणी के समूह सत्रह तत्वों को क्या कहते हैं? इसको हेलोजन बोला जाता है या फिर हेलोजन जो बोला जाता है आवर्त सारणी में सत्रह तत्वों को बोला जाता है। इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। वायु प्रदूषण के कारण कौन सी बीमारी नहीं होती है? तो निर्मल इस तरह से ऑप्शन दे रखा था, बाकी तीन बीमारियां थी। ये एक निर्मल करके ऑप्शन था जो जिन्होंने एग्जाम दिया वो हमें बता रहे थे कि निर्मल एक ऑप्शन में था उसमें, और निर्मल एज ए कोई बीमारी नहीं होती है, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीन बीमारियां थी और एक ये निर्मल दे रखा था, तो ये कोई बीमारी नहीं होती, इसलिए करेक्ट आंसर यही चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पुष्प में पुष्प के नर जनन अंग को क्या कहते हैं? जिसको पुंकेसर बोला जाता है। सबसे अधिक इलेक्ट्रो, देखिए इलेक्ट्रोपॉजिटिव जो तत्व है ये कौन सा है? तो सीजियम है, सी एस फिफ्टी फाइव इसको बोला जाता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव तत्व है सबसे अधिक। अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी में कितने वर्ग होते हैं? तो देखिए अठारह वर्ग ग्रुप और तथा सात आवर्त पीरियड इसमें बेसिकली होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाल की या गति की एसआई मात्रा क्या है? गति का तो ये मीटर सेकंड होता है, मीटर सेकंड आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन बना है, कोरोनरी आर्टरी डिफेक्ट रोग किससे संबंध रखता है? तो देखिए ऑप्शंस आपको इस तरह से दे रखे थे, हृदयघात से या हृदय में रक्त की अपर्याप्त मात्रा या ऑक्सीजन का स्तर आपूर्ति, इस तरह से ऑप्शंस आपको दे रखे थे। तो मुझे जहां तक लग रहा है उपरोक्त सभी आपका करेक्ट आंसर रहेगा उस इस क्वेश्चन का। कोरोनरी हृदय रोग है, है ना। इसके अलावा हृदय पर्याप्त धमनी रक्त और कम ऑक्सीजन स्तर, ये चीजें आप थोड़ा सा देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन की बात करें कंप्यूटर में, तो कंप्यूटर में पहला क्वेश्चन बना है मैश टोपोलॉजी कौन सी है? तो इनमें से हर डिवाइस का हर दूसरे डिवाइस से एक डेडिकेटेड पॉइंट होता है, पॉइंट से पॉइंट लिंक होता है। डेडिकेटेड का मतलब है कि एक लिंक केवल दो डिवाइस के बीच में ट्रैफिक को वहन करता है और इसे जोड़ता है, यह सबसे विश्वसनीय टोपोलॉजी होती है। क्लियर है? अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है सबसे बड़ी स्टोरेज मेमोरी कौन सी है? तो सबसे बड़ी स्टोरेज जो मेमोरी है इसको जियोप बाइट बोला जाता है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एक्सेल में एवरेज ऑफ सम का सूत्र क्या होता है? इस तरह से कुछ क्वेश्चन पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्सेल में रो को सेलेक्ट करने के लिए, यानी कि रो जो होती है एक्सेल में उसको सेलेक्ट करने के लिए शॉर्टकट की कौन सी है? तो शिफ्ट प्लस स्पेस होता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है वहां स्थान जहां प्रोग्राम फाइल और डेटा कंप्यूटर में संग्रहित स्टोर किए जाते हैं उनको क्या बोलते हैं? हार्ड डिस्क उनको बोला जाता है। नेक्स्ट हिंदी में बात करें, क्वेश्चन बना है कर्मधारय समास का उदाहरण कौन सा है? तो देखिए लाल लाल, काला काला, सफेद झक, नीला भक्क, ये जो है इत्यादि, ये कर्मधारय समास के उदाहरण है, कुछ हमने बताए हैं, हो सकता है इनमें से ऑप्शन मिला हो और अलग भी आपको अजम मिल सकता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, उत्साह किसका स्थायी भाव है? तो ये वीर रस का है। लोहार में प्रत्यय क्या है? तो लोहार में प्रत्यय है ये लास्ट वाला आर, आर हार में जो लोहार में हार में जो लग रहा है आर, तो ये आर जो है ये प्रत्यय है, याद रखिएगा। खाली हाथ होना मुहावरे का अर्थ क्या है? जब किसी के पास पैसा नहीं हो अथवा वह निर्धन हो तब उसके लिए खाली हाथ होने प्रयोग होता है। क्लियर है। इसके अलावा वीर रस का स्थायी भाव क्या है? तो यह उत्साह होता है। पूज्य का पर्यायवाची क्या होता है? तो पूज्य का पर्यायवाची आराध्य, अर्चनी, उपास्य, वंद्य, वंदनी और पूजनी, ये सभी पूज्य का पर्यायवाची वर्ड हैं। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े उससे पहले हम बता दें, देखिए यहाँ पर ये जो 1st shift के थे पूरे खत्म हो गए क्वेश्चन जितने भी मिले सारे के सारे आपको बता दिए हैं पूरी डिटेल के साथ में, और बाकी और सब्जेक्ट छूट गए हैं मैथ्स वगैरह, तो वो हम इस वीडियो में 2nd shift का जो लेकर आए इसमें ही हम आपको कवर करवा देंगे, क्योंकि सेम टॉपिक पूछे गए, कुछ भी नया देखने को नहीं मिला है 1st shift और 2nd shift में अंतर, तो इसलिए हमने 2nd shift में ही सारे कवर आपको करवा दिए हैं। जो भी टॉपिक है सो पूरा आपको इसमें बता देंगे। वीडियो के लास्ट, लास्ट में आप सारी चीजें कवर करेंगे, आप पूरा वीडियो जरूर से देखिएगा। देखिए 23 अप्रैल 2nd shift को हम स्टार्ट करते हैं। क्या क्या क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए सारे के सारे क्वेश्चंस मिले, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है आप सभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को आप दबा दें ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। क्लियर है। पहला क्वेश्चन है हमारा गाइस, मध्य प्रदेश के जबलपुर संभाग में कितने जिले आते हैं? तो 8 जिले आते हैं मध्य प्रदेश के जबलपुर संभाग में। देखिए मध्य प्रदेश में कुल 10 संभाग है और 52 जिले हैं टोटल। एक अभी नया प्रस्तावित है, वो बना नहीं है एग्जैक्टली, तो इसलिए 52 जिले आपको क्लिक करना अगर क्वेश्चन बने तो। मध्य प्रदेश के जबलपुर संभाग में 8 जिले हैं, इंदौर संभाग में 8 जिले हैं, क्लियर है, दोनों में 8-8 जिले हैं, और उज्जैन संभाग में 7 जिले हैं, सागर में 6 हैं और भोपाल में 5 जिले हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया, भारत का संविधान दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो यह हर साल 26 नवंबर को मनाया जाता है संविधान दिवस, जिसे राष्ट्रीय कानून दिवस के रूप में भी जाना जाता है, और भारत में हर साल 26 नवंबर को भारत के संविधान को अपनाने के उपलक्ष्य में यह बेसिकली मनाया जाता है। 26 नवंबर 1950 को भारत की संविधान सभा ने भारत के संविधान को अपनाया और 26 जनवरी 1950 को इसको लागू किया गया। तो याद रखिएगा भारत सरकार ने 19 नवंबर 2015 को राजपत्र अधिसूचना द्वारा 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में घोषित किया है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, जम्मू कश्मीर का लोकनृत्य कौन सा है? तो जम्मू कश्मीर के जो लोकनृत्य है इसमें दमाली, हिकात, डांडी नाच, दंडी नाच, राहू, लद्दाखी, तो ये जो है ये यहाँ के लोकनृत्य है, इनमें से ऑप्शन मिला होगा या फिर और भी है जैसे कि राहू तो गया, राउफ, ये जम्मू कश्मीर का प्रसिद्ध लोकनृत्य है जो राउफ जनजाति के द्वारा किया जाता है। कश्मीरी लोगों के लिए इस प्रसिद्ध लोकनृत्य को डमहल भी कहा जाता है। तो इन्हीं में से आपको ऑप्शन मिला होगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, मध्य प्रदेश का कौन सा जिला राजस्थान की सीमा से लगा हुआ है? तो देखिए राजस्थान की सीमा से लगे हुए जिले झाबुआ, रतलाम, मंदसौर, श्योपुर, नीमच, राजगढ़, गुना, शिवपुरी, शाजापुर और मुरैना, ये जो जिले हैं ये राजस्थान के साथ में अपनी सीमा को टच करते हैं। राजस्थान से लगने वाले मध्य प्रदेश के 10 जिले हैं, इन दसों के बारे में हम आपको बता रहे हैं, ये आप दसों याद रखिएगा। अभी हमने मैपिंग की थी उस टाइम पर भी आपको बताया था हमने कि कौन कौन से जिले ये पश्चिमी साइड पर है, पश्चिम में आपका राजस्थान है, पश्चिम में जो जिले आते हैं वो राजस्थान से टच होते हैं।
अगला क्वेश्चन बात करें, क्वेश्चन है हमारा विश्व की सबसे बड़ी, देखिए विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो विश्व की सबसे ऊंची जो चोटी है इसका नाम है माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत है माउंट एवरेस्ट, याद रखिएगा। और ये काफी प्रसिद्ध है, नेपाल में हिमालय में एक बड़ी नुकीली चीज है ये, है ना। 8848 मीटर पर इसकी ऊंचाई है टोटल। यह वास्तव में बहुत ऊंचा पर्वत है। माउंट एवरेस्ट के बारे में आप सभी I think जानते हैं। ज्यादातर लोग यह भी जानते हैं कि दुनिया का दूसरा सबसे ऊंचा जो पर्वत है इसका नाम है केटू, ऑस्टिन गाडविन जिसको बोला जाता है। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि दुनिया के तीसरे पर्वत कौन सा है, तो यह है आपका कंचनजंगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है अकबर का उत्तराधिकार कौन था, है ना। अकबर का उत्तराधिकारी कौन था? सही जवाब रहेगा जहांगीर। आपको सलीम भी एज ए ऑप्शन में मिल सकता है, बट बहुत ही कम पॉसिबिलिटी उसकी होती है। अकबर का उत्तराधिकारी जहांगीर था। सलीम ने अपने पिता अकबर की मृत्यु के बाद जहांगीर की उपाधि ली थी। क्लियर है, पहले इसका नाम सलीम था, पर अकबर की मृत्यु के बाद में जहांगीर की उपाधि इसने ली थी सलीम ने, इसलिए इसको जहांगीर के नाम से जाना जाता है। सलीम का पूरा नाम क्या है? तो नूर उद्दीन मोहम्मद सलीम इसका पूरा नाम है। अकबर का बच्चा लड़का था ये या पुत्र था, आप ऐसे कुछ भी बोल सकते हैं, उत्तराधिकारी यही बना था सलीम। तो जहांगीर की उपाधि ली थी, इसका पूरा नाम नूर उद्दीन मोहम्मद सलीम है। और चौथा मुगल सम्राट था ये जहांगीर। 1605 से सोलह तक उन्होंने अपनी मृत्यु तक शासन किया है। और इसका जो मकबरा देखने को मिलता है जहांगीर का, सदरा में स्थित है, जो पाकिस्तान के लाहौर में मौजूद है। अगला क्वेश्चन है सातवाहन वंश का संस्थापक कौन है? तो सातवाहन वंश के जो संस्थापक है इनका नाम है राजा सिमुक। सिमुक ने सातवाहन राजवंश की स्थापना की थी। वे शासकों के प्रतिनिधित्व के साथ अपने सिक्के जारी करने वाले प्राथमिक स्थानीय भारतीय शासक थे और गौतमी पुत्र सतकर्णी द्वारा शुरू किया गया था यह, जिन्होंने जिन्होंने उन्हें जीतने के बाद में पश्चिमी छत्रों और वंश से निर्धारित किया था। सिमुक को नानाघाट के सातवाहन शिलालेख में राजघरानों की सूची में प्राथमिक स्वामी के रूप में निर्दिष्ट किया गया है। अगला क्वेश्चन है कवि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओस ओध की रचना कौन सी है? तो इनकी रचना प्रिय प्रवास, कवि सम्राट, वैदेही वनवास, ये सभी इनकी रचना है। इसके अलावा पराजिता, पारिजात, रस कलश, चुभते चोबते, है ना, इसके अलावा चौके चोबदे, ठेठ हिंदी का ठाठ, अधखिला फूल, रुक्मिणी परिणय, हिंदी भाषा और साहित्य का विकास, ये कुछ इनकी रचनाएं हैं। इन्हीं में से आपको ऑप्शन मिला होगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है भारत में राजकोषीय नीति किसके द्वारा तैयार की जाती है? तो भारत में राजकोषीय नीति वित्त मंत्रालय के द्वारा तैयार की जाती है। राजकोषीय नीति सरकार की राजस्व और व्यय नीति से संबंधित संबंध रखती है। इसको बेसिकली फिस्कल भी वर्ड यूज किया जाता है, फिस्क या फिस्क या फिस्कल भी यूज किया जाता है, फिस्क नीति या फिस्कल नीति, है ना। तो यहाँ से इसको लिया गया है राजकोषीय को, जिसका अर्थ होता है सार्वजनिक खजाना या सरकारी धन। राजकोषीय नीति अर्थव्यवस्था को प्रभावित करने के लिए सरकारी राजस्व संग्रह और व्यय का उपयोग है बेसिकली ये, है ना। राजकोषीय नीति यह है कि सरकार देश की अर्थव्यवस्था की निगरानी और उसे प्रभावित करने के लिए अपने खर्च के स्तर और कर दरों को कैसे समायोजित करती है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है निर्यात को क्या कहते हैं? तो इसको एज ए एक्सपोर्ट बोला जाता है। अगर आपको पूरी डेफिनेशन चाहिए इसकी तो देखिए, वस्तुओं एवं सेवाओं को किसी देश से दूसरे देश में भेजना निर्यात कहलाता है। यानी कि अपने देश से अगर चीज किसी वस्तु को दूसरे देश में भेजा जाएगा तो उसको निर्यात कहते हैं, और वहां से किसी चीज को यहाँ पर लाया जाता है तो उसको आयात बोला जाता है। दोनों आप याद रखिएगा, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट। क्लियर है। किसी भी तरह के उत्पादों या सेवाओं को बाहर के किसी देश में बेचना या वहां पर भेजना ये निर्यात ही होता है। निर्यात इसको बोला जाता है, इसको एक्सपोर्ट बोला जाता है। और वहां से जो हम लाते हैं उसको आयात बोलते हैं, यानी इंपोर्ट उसको करना रहता है। निर्यात का जो उल्टा वर्ड है यह आपका आयात है।
अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है, मुद्रास्फीति को कम करने के लिए सरकार क्या करती है? तो मुद्रास्फीति को कम करने के लिए सरकार खर्च को कम कर देती है। उच्च मुद्रा मुद्रास्फीति की अवधि के दौरान सरकार देश में मुद्रा प्रसार को कम करने के लिए खर्च को कम कर सकती है, इसलिए मुद्रा प्रसार कम होने से मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। और स्तरीकरण वह प्रक्रिया है जिसके तहत आरबीआई अर्थव्यवस्था में अतिरिक्त तरलता को अवशोषित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है आपसे कि संयुक्त राज्य अमेरिका की सीनेट ने देश के सर्वोच्च न्यायालय में बैठने वाली पहली अश्वेत महिला के रूप में किसकी पुष्टि की है? सही जवाब रहेगा केतनजी ब्राउन जैक्सन। इनका नाम है, इनकी नियुक्ति की है सर्वोच्च न्यायालय की अदालत में बैठने वाली पहली अश्वेत महिला के रूप में। याद रखिएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका की सीनेट ने केत केतन केतनजी ब्राउन जैक्सन इनका नाम है, इनको देश की सर्वोच्च अदालत में बैठने वाली पहली अश्वेत महिला के रूप में इनकी पुष्टि की है। और वर्तमान में DC circuit court of appeals की जज जैक्सन सुप्रीम कोर्ट के सेवानिवृत्त जज स्टेफन बेयर की जगह ये लेंगी। अगला क्वेश्चन पूछा गया है सेंट्रल बैंक से, जो कि एग्जैक्ट हमें नहीं मिल पाया है। इसके अलावा कोई बुक पूछी थी लेटेस्ट, उसका भी ये दोनों करंट से रिलेटेड थे, एग्जैक्ट क्वेश्चन हमें नहीं मिले। ये कुछ ऑनलाइन कोर्सेज है, इनके बारे में आप डिटेल पूरी डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन पर मिलेगी, आप एक बार जरूर से विजिट कीजिएगा, काफी अच्छे स्पेशल ऑफर इन पर चल रहा है। साइंस की बात करें साइंस का पहला क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम की परमाणु संख्या कितनी होती है? तेरह होती है। किस अवयव को पानी में क्यों रखते हैं, किसी अवयव को पानी में क्यों रखते हैं, इस तरह से क्वेश्चन है, एग्जैक्ट हमें नहीं मिल पाया है। सोडियम कार्बोनेट को आमतौर पर क्या कहा जाता है? इसको धोवन सोडा बोला जाता है। तो याद रखिएगा सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लेवल के और अच्छे खासे लेवल के क्वेश्चन ये हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, क्वेश्चन है हमारा कंप्यूटर से। अब हम बात करते हैं कंप्यूटर में, तो कंप्यूटर में पहला क्वेश्चन बना है, एक्सेल में एफ प्रेस करने से क्या होता है? और यहाँ पर कोई वर्ड था F one, F two, F three, ऐसा कुछ भी हो सकता है यहाँ पर, जो कि हमें नहीं मिला है। तो आप देख लीजिएगा एफ वाले पूरे जितने भी शॉर्टकट कीज है उनको आप याद रखिएगा, फंक्शन की ये बेसिकली ये होती है फंक्शन कीज, तो इनको आप देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन बना है, वर्ड में बैक स्पेस की शॉर्टकट की क्या होती है? तो कंट्रोल प्लस बैक स्पेस होती है। कौन सी कुंजी दबाए जाने पर कर्सर के बाएं वर्ण को हटा देती है? तो बैक स्पेस कुंजी हटा देती है। चार इमेज दे रखी थी, उसमें बता रखा था कौन सा इनपुट है, है ना, बताया था, उसमें बताना था कि कौन सा इनपुट है। एक मिनी कीबोर्ड की आपको इमेज दे रखी थी, जॉयस्टिक गेम कंट्रोल की, इसके अलावा माउस की और हैंडसेट की, ये चार ऑप्शन आपको दे रखे थे, इन्हें चार इमेजेस दे रखी थी, ये चारों जो है इनपुट डिवाइस है बेसिकली, तो आप याद रखिएगा। इसके अलावा गाइस एमएस वर्ड से क्वेश्चन बने हैं, एंटीवायरस से क्वेश्चन पूछे गए हैं, इनपुट आउटपुट से सीधे सीधे क्वेश्चन बने हैं आपके, नेटवर्किंग से क्वेश्चन बने हैं, इंटरनेट से क्वेश्चन बने हैं। Dono शिफ्टों का हम बात कर रहे हैं, दोनों शिफ्टों की, इस सेकंड शिफ्ट की शिफ्ट की नहीं करें, दोनों शिफ्टों की, है ना। एमएस पावर पॉइंट से, एमएस एक्सेल से क्वेश्चन बने हैं, सूप और फुल फॉर्म से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। बात करें हिंदी में, हिंदी का पहला क्वेश्चन है, उत्प्रेक्षा का शुद्ध शब्द क्या है? तो उत्प्रेक्षा का शुद्ध शुद्ध शब्द जो होता है ये उत्प्रेक्षा होता है, उत्प्रेक्षा, तो याद रखिएगा इस तरह से ये लिखा जाता है। राजा का पर्यायवाची क्या होता है? तो नरेश, महीपति, अवनीश, नरपति, नरेंद्र और महिपाल, ये राजा का, राजा के लिए अलग या पर्यायवाची या समानार्थी शब्द होते हैं।
प्रति उत्पन्न का विलोम क्या होता है, ये क्वेश्चन बना है। काली मिर्च में कौन सा समास होता है, कर्मधारय समास होता है। निम्न में से शब्दालंकार का प्रकार कौन सा है, तो यमक, अनुप्रास, श्लेष, ये कुछ अलंकार है, तो शब्दालंकार ये इसके अंतर्गत आते हैं। विलोम शब्द से क्वेश्चन बने हैं, अलंकार आपका जैसा कि पूछा ही गया, 1st shift में भी क्वेश्चन बने, काल से क्वेश्चन बने, संधि से, समास से, वाच, कारक, तत्सम, तद्भव, अनेकार्थी शब्द, शब्द रचनाएं, है ना। इसके अलावा लोकोक्ति या मुहावरे, क्रम से जमाना, पैराजंबल वाले क्वेश्चंस बने हैं और काफी अच्छे खासे बन रहे हैं। पर्यायवाची शब्द, एक वचन, बहुवचन, शुद्ध वर्तनी, अशुद्ध शुद्ध, तो इन सभी टॉपिक से आपके एग्जाम में फर्स्ट और सेकंड Dono shift में क्वेश्चन बने हैं। बात करेगा इस मैनेजमेंट में, तो मैनेजमेंट में इकोनॉमी, परिभाषा से क्वेश्चन है, कथन वाले क्वेश्चन आए हैं, संगठन, विपणन यानी मार्केटिंग, नियोजन, नियंत्रण, निर्देशन, मार्केटिंग, अकाउंटिंग, प्रबंध, इन सभी टॉपिक से आपके मैनेजमेंट में क्वेश्चन बने हैं। इंग्लिश में बात करें एंटोनियम, सिनोनियम से क्वेश्चन पूछे गए, मिस स्पेल्ट आपकी आ रही है, एरर से क्वेश्चन बने, सेंटेंस करेक्शन, पैराजंबल हो गए और डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच से एक्टिव पैसिव वॉइस हो गया, इसके अलावा सिनोनियम्स हो गए, आइटम्स हो गए, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन भी आज देखने को आपको मिला है। मैथ्स में बात करें सरलीकरण आपका आ रहा है, इसके अलावा संख्या पद्धति, S I C I, profit loss से क्वेश्चन बन रहे हैं, प्रतिशत आपका आ रहा है, औसत, अनुपात, समानुपात, इसके अलावा मिश्रण आपका हो गया, नाव धारा, समय कार्य, चाल दूरी, pie chart, board mass, board mass से क्वेश्चंस बन रहे हैं। इसके अलावा गाइस क्षेत्रमिति से क्वेश्चंस बन रहे हैं और बहुपद से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। क्लियर है। रीजनिंग में अल्फाबेट सीरीज, कोडिंग डिकोडिंग, कथन निष्कर्ष, पांच से क्वेश्चन बन रहे हैं, रक्त संबंध हो गया, कैलेंडर, आकृति, दर्पण, रैंकिंग, मिसिंग नंबर और नंबर सीरीज, इन सभी टॉपिक से आपके रीजनिंग में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो ये Dono शिफ्टों का हमने बता दिया है आपको फर्स्ट एंड सेकंड का कि कहाँ कहाँ से आ रहे हैं और अच्छे खासे क्वेश्चन हमें मिल चुके हैं जो कि पूरी डिटेल के साथ में हमने आपको कवर करवाए। I think ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट में कमेंट करके जरूर से बताइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें और इस वीडियो को लाइक कर दें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखें ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। इस वीडियो की पीडीएफ के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है तो दोनों को आप जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। क्लियर है। मिलते हैं हमारे कल के फर्स्ट और सेकंड Dono शिफ्ट के एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।